हलो दोस्तो नमस्कार चीज आप लोगों को सीखने को यहापे मिलने वाली है सो कल का वीडियो बिल्कुल भी मिस्मत करना अगर हम लोग यहापे बात करें कल लेट नाइट भी एक और वीडियो यहापे आये था जिसका नोटिफिकेशन बहुत सार लोगों को नहीं मिला तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो का भी आप लोगों को दे दिया है तो चले दोस्तो फिलाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सो अब हम लोग आ चुके बिलकुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के उपर और नोड़ाओ दोस्तो आज के दिन के अगर हम लोग बात करें बहुत ही शांदार बाजार में हम लोगों को गिरावाट डेखने को आप मिली है सो यहाँ पर हम लोग बात करें कल के दिन के हिसाब से तो American Bazaar no doubt 100 point ही यहाँ पे गिरा था बट यह हम लोगों को second time होते वे देखने को मिल रहा है recently अगर हम लोग बात करें second time मतलब American Bazaar हम लोगों को एक बार मतलब अगर मैं 5 दिन का चार्ट पिटन दिखा दू तो यह दिखे यह पे कल के दिन की बात हो रहे है यह पे प्रसों की बात हो रही है जहां पे आपको पता है American Bazaar में जोरदार गिरावट होई थी ऑट हमारे मार्केट में इतनी जादा गिरावट नहीं होई थी यह प्रइट आसके दिन अगर आप देखोंगे तो आमारे इतना ज़ादा नहीं गिरा था बट कुछ दिनों के बाद वापस सारी चीजे मैच होते विए देखने को आपे मिली थी आज के दिन के बाद करें similar way वही चीज repeat होते विए देखने को आपे मिल रही है अमेरिकन बाजर कल इतना जादा नहीं गिरा बट येस हमारे मार्केट में हमलों को आज बहुत शांदार गिरावट देखने को आपे मिली है जैसे मैं अब भी आप लोग के लिए आपे बताया कि पाच दिन की अगर आप गिरावट डेखो गिरावट गिरावट लगबग 1.67 पूरा सेंसेक्स की मतलब डो जोन्स को तो हम लोग मैच नहीं कर पाएंगे क्योंकि वहां पे उनकी एक्चौल में बड़ी प्रॉब्लम है बढ़ हम लोग उसी के आसपा से आप देख सकते हैं 2.56 की गिरावट डेखने को लिए थी और अभी 1.67 राइट तो डेफिनेटली उसी चीज को अमनों को धिमे धिमे मैच करते वे देखने को आपे मिल रहे हैं सो बेसिकली अगर देखा गया तो आज की दिन की जो गिरावट से रिलेटेड कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स रहे थे वो में आप लोग के सामने आपे जरूर यहापे रखना चाओंगा जैसे कि आप सब लोग का बता है कि यहापे अमेरिकन बाजार की फ्यूचर की तो वहाँ पर हमनों को एक इंपोर्टन चीज देखने को मिली है कि अमेरिकन बाजार का जो 30,000 का लेवल था फ्यूचर की में बात करा हूँ वह हमनों को ब्रेक होते वे देखने को मिला है आज आप देख सकते हो 239 पॉइंट की गिरावट अमेरिकन बाजार के फ्यूचर म आप एजिले देखने को आप मिला था लाप साब शिलों को पता है दुनिया बरेके बाजार जिसमें खास करके यूर्योपीन मार्केट के और हम लोक ज्म जादा फोकस रपके यूर्य बाजार में भी कल के दीन चाहर को से प्रफेड के रेट है के हिसाब से अगर लोग बात करें यूरोप की तो हालत तो अमेरिका से भी खराब है तो ऐसा लगा था कि यूरोप में ज्यादा गिरावट होगी बट कल गिरावट नहीं देखने को मिली बट आज के दिन अगर हम लोग देखेंगे तो यूरोपियन मार यह सारे चीज़ें वर्क करती है कि यह पर अमेरीकन बाजार के opening जैन डियूरिंग दा बाजार की बात करें तो अमेरेकन बाजार का future यहां पर उपन होने वाले यूरोपियन मार्केट इस हम लोग चेख करोगे तो हर जगे से हम लोग को सिर्फ negativity मेंस paling मिले हैं So no doubt जैसे मैंने आप लोगों को कहा था कि दुनिया बर के बाजार एक साथ हम लोगों को चलते वे देखने को मिल जाते हैं, right, but yes, उसमें भी देखा गया है, तो इंडियन मार्केट की जो स्थीती है, as compared to the other market अच्छी देखने को मिल रहे, अभी ये कैसे पता चलेगा, तो हम लोगों को आगे पढ़ने नहीं दे रही है, ये भी मैं बहुत बार आप लोगों को याप बता चुका हूँ, right, जैसे मैंने आप लोगों को बता था, पूरी दुनिया एक दूसरे के साथ इंटर लिंक रहती है, तो इसके कारण ये प्रभाव हम लोगों को साफ साफ दे आप लोगों को पैसा आउट फ्लो होते वे देखने को आप मिल जाएगा, तो इसके चलते हैं हम लोगों को क्या देखने को मलेगा, ये सर डॉलर की शॉटेजिस देखने को मिल जाएगी, तो डिमांड बढ़ जाएगा, तो आप देख सकते हो, डॉलर अभी 81 के उपर close होत आने के लिए क्या किया था, बहुत सारा जो डॉलर था उन्होंने वहाप पे बेचा था, तो इस वक्त क्या RBI ऐसा करेगा या नहीं करेगा, वो देखना पड़ेगा, अभी तक तो उन्होंने ऐस सच कोई भी स्टेप यहाप नहीं उटा है, इसी के चलते डॉलर हम लोगों करें, 2020 में कैसे गिरा था मार्केट, कि COVID की से related news आती थी, या फिर lockdown से related news आती थी, वो एक specific news रहती थी, जिसके चलते बहुत बढ़ा sharp fall होता था, या फिर Russia versus Ukraine कोई नया update सामने आ गया, या फिर China versus Taiwan कोई ऐसी खबर आ गई, तो जिसके चलते एक specific खबर हमारे पास रहती थी, तो ऐसी कोई खबर नहीं है, ये एक normal बाजर में जो trend चलता रहता है, plus minus का rate trading होती रहती है, वो चीज़े ही हम लोगों को देखने का आपे मिल रही है, तो इसी के कारण ये सारा fall हम लोगों को फिलाल तो देखने का आपे मिल रहा है, no doubt inflation जैसी चीज़े है आपे available है बाजर में जो rate hike देखने का आपे मिल रहा है, इसके चलते बहुत सारी दिक्कते भविश्या में ज़रूर देखने का आपे मिलने वाली है, अगर इसी गिरावट में अगर कोई एक positive point है इंडियन मार्केट के लिए तो वो यही है कि हम लोगों को crude oil नीचे जाते वही देखने का आ कि यहाँ पर जो Mr. Powell जी ने जो commentary दी थी, right, FOMC की बैठक के बाद आप सब लों को पता है, outcome जो उन्होंने बताय था, तो उन्होंने बताय था कि लगातार rate hike करते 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 करते, जो उनका 2% का target inflation का, उसको match उनको करना है, तो might be USA यहाँ पर recession भी face कर सकता है, अगर recession face जैसे कोरोना में crude का demand बहुत कम हुआ था, तो इसके चलते क्या हो जाएगा, कि यहाँ पर demand कम हो जाएगा and supply बहुत जादा, तो automatically उस चीज का price नीचे आ जाते है, तो वही crude में भी हम लोगों को देखने को आप मिला है, यह सारी चीजे दोस्तों, यह macro economics है, यह हमेशा चलत में 100-500 भी गया था, तो यह सारी चीजे प्लस माइनस चलता रहता है, इसके बारे में जस्ट आप लोगों को knowledge जैसे मैंने का, कि update आप लोगों को पता होना चाहिए, then bond yield की भी अगर हम लोगों बात करें, तो no doubt इसमें भी हम लोगों को जबरदस jump यहाँ पर देखने को आपे भी कुछ पैसा हमनों को transfer होते हैं, easily देखने को आपे मिल रहा है, so जैसे मैंने आप लोगों को बताईए, यह सारी चीजे आपे बाजार में आये दीन चलती रहती है, तो इससे आप लोगोंने ज़्यादा, again कह रहा हूँ, अगर आप एक trader हो, तो definitely आप लोगों के ल लेता हूँ, एक और important चीज देख लेंगे, कौन सी वाली, तो yes, अगर आप sectoral indices भी देखोगे यहापे, तो आप देख सकते हर sector में तो गिरावट तो वैसे है, and अगर आप आज चेक करोगे, तो सबसे ज़्यादा अगर प्रेशर, मतलब 2% से भी ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली है, bank nifty के और से, no doubt, media में ज़्यादा गिरावट है, बट आप सब लोंग पते हैं, अगर bank nifty अगर इतना जोरदार यहापे गिरेगा, यहापे हाली में bank nifty ने एक higher level touch यहापे किया था, आप सब लोंग को ही पता है, तो उसके बाद, यहापे जैसे में आप लोंको बताया कि 18,000 लेवल तोड़ने के लिए, नया हाय बनाने के लिए, थोड़ा सा विदेश का भी support होना चाहिए, बट विदेश से तो हम लोंको सिर्फ और सिर्फ, यहापे pressure ही हमारे market में आते वे देखने का आपे मिल रहा है, तो उसी के साथ deal करना पड़ेगा, तो short से बड़ा contribution, यहापे अगर हम लोग बात करें, तो financial services सेक्टर में रहता है, और financial services का ही सबसे जादा वेटेज, nifty-fifty में होता है, तो वही चीज़े हम लोंको पासान होते वे देखने को आपे मिले, इसमें कोई rocket science वाली नई बात मैंने आप लोंको बताई, नहीं है, तो ज खोड़ा सा long range का ही हो गया, अगर आप लोंको closest level ही देखना है, जहापे अच्छे कासे position अभी फिलाल बनते वे देखने को मिल रहे है, तो फिलाल वो 17300 ही देखने को मिल रहा है, यह during the bazar ही देखने को मिला था, तो expectation था कि bazar कुछ भी हो जाए, 17300 के उपर ही close रहेगा, तो वैसी closing हम लोंको देखने को आपे मिली है, 17300, 2730 के आसपासी roughly कुछ closing हम लोंको देखने को आपे मिल चुकी है, next अगर हम लोंके आपे बात करें, तो resistant level आप सब लोंको पता है, यहापे तो no doubt हम लोग 18000 तो भूली जाए, 18000 तो बहुत ही strong resistant level है, उसके पहले कौन कौन से tough level यहापे देखने को मिल रहे है, so 94-1 है, एक 79 वाला level है, मतलब अगर हम लोग बात करें, no doubt whole number जो रहता है, वो एक psychological level रहता है, तो एक strong resistant देखने को मिल रहा है, and 17600 भी एक बहुत ही अच्छा का सा strong resistant level फिलाल तो देखने को मिल रहा है, so यह जो दो लेवल है, हम लोग कह सकत support and resistance चल रहे है, वो मिने आप लोग के सामने रखे, again कहना चांगे, इस CRI चीजे फटा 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 चेंज भी होती रहती है, एक positive खबर और एक negative खबर, यह सारे support and resistance को easily break भी आपे कर लेते, but जैसे मिने आप लोग को बता है, यह study करने के लिए आप जरू मिल रही है, और जो point हम लोग को देखने को मिला था, जैसे कि मैं एक साल का chat pattern open कर दूँ तो यह बार बार हम लोग को सीखने को बहुत अच्छा मिल रहा है, एक, दो, तीन, चार और फिफ्ट टाइम, no doubt जैसे मैंने आप लोग को बता है, इस level को तोड़ने के लिए, बहुत तरीके से अगर रहेगा, तो 18,000 को तोड़ने के लिए और भी ज्यादा समय भी आपे लग सकता है, तो अगेन कहना चाहूंगा, यह सारी बाते जस्ट आप लोग को सीखने के लिए, अगर आप एक इन्वेस्टर हो, तो जैसे मैंने आप लोग को बताया है, आप थोड़ी के स्टॉक्स ने 6-7-10 गुना रिटन दिया, तो अगेन कहना चाहूंगा, इंडेक्स को देखकर आप लोग ने चीज़े, अगर आप इन्वेस्टर हो, लॉंग टर्म में बार बार रिपिट कर रहा हूं, तो इंडेक्स को देखकर आप लोग ने अपने पोर्टफोलिय को म बाजर बंद है, मंडे को स्टार्ट हो जाएगा, वापस ये पाच दिन ये जमिला चालू रहेगा, इसके चलते हैं, अगर कोई यहां पर टॉर्चर हो जाता है, और बाजर छोड़ने की बात करते हैं, तो फिर वो लंबी पारी ने खेल पाएगा, क्योंकि ये सारी मैंने जस्ट आप लोगों को यहां पर बता दिये, तो वीडियो अच्छा लगे, तो चाहो तो इसको लाइक और शेर कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिये, 25 वीडियो के लिस्ट आप लोगों को बिल्कुल फ्री आफ कॉस्ट मिल जाएगा, तो अफ़ते बार के अंदर-अंदर ही सारी वीडियो अपने को फ्री आफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिये जाएंगे, so that's it, thank you very much, we will be meeting our next video, तब तक के लिए, bye-bye